यूपी में आए दिन हिंदू महिलाओं और लड़कियों के साथ जानलेवा दुर्घटनाएं होती रहती हैं। कभी ये घटनाएं लव जिहाद से जुड़े प्रेम प्रसंग को लेकर होती है तो कभी आपसी रंजिश जिसमें अंततः महिलाओं को निशाना बनाया जाता है। कभी उन पर एसिड अटैक किया जाता है तो कभी दूसरे तरीके से ब्लैकमेल करने की कोशिश की जाती है। लेकिन अब यूपी के बरेली से जो खबर निकलकर सामने आ रही है वो और भी डरावनी है। इस घटना को क्यों अंजाम दिया गया, इसके पीछे की मंशा क्या थी, इसका खुलासा फिलहाल नहीं हो पाया है। क्या है पूरी घटना जिसने एक बार फिर से हिंदू लड़कियों की सुरक्षा में सेंध लगाने के साथ ही कट्टरपंथियों के असली चेहरे को बेनकाब किया है, बात करेंगे आज की स्पेशल स्टोरी में। नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV Uttar Pradesh और मैं हूं आपके साथ रोहित कुमार। मुस्लिम युवक का खौफनाक कांड, हिंदू लड़की को सुलाया मौत की नींद, लड़की को ट्रेन के आगे फेंका, युवती के हुए कई टुकड़े। पूरी खबर यूपी के बरेली से है, जहां एक खौफनाक वारदात को अंजाम दिया गया है। घटना इतनी डरावनी है कि जानकर आपके होश उड़ जाएंगे, जहां एक मुस्लिम युवक ने एक हिंदू लड़की को ट्रेन के आगे फेंक दिया और ट्रेन की चपेट में आकर उसकी मौत हो गई। घटना की जानकारी होने के बाद तत्काल पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपित को गिरफ्तार कर लिया है। जानकारी के अनुसार बरेली के फतेहगंज पूर्वी की रहने वाली एक हिंदू लड़की बुधवार यानी कि 8 मई 2024 को अपने घर से कॉलेज के लिए निकली थी। छात्र अपने कॉलेज में इंप्रूवमेंट फॉर्म भरने जा रही थी। छात्रा की मां ने अपनी शिकायत में बताया कि उनकी बेटी को पास का ही रहने वाला फरियाद इस दौरान रास्ते में मिला और अपनी बाइक से कॉलेज छोड़ने की बात कही। इसके बाद फरियाद ने हिंदू लड़की को कॉलेज छोड़ने को लेकर अपनी बाइक पर बिठाया। हालांकि वह बाद में उसे कॉलेज ना ले जाकर पास के ही कस्बे कटरा की तरफ ले गया। हालांकि इस दौरान हिंदू लड़की के भाई ने उसे साथ जाते देख लिया। इसके बाद लड़की के भाई ने अपने घर पर जाकर इस विषय में सूचना दी। यह सूचना पाकर लड़की के परिजन उसको ढूंढने पहुंचे। उन्होंने घटनास्थल पर पहुंचकर देखा कि फरियाद उसकी लड़की को ट्रेन लाइन की तरफ खींच कर ले जा रहा है। इस बीच उसे समझाने की कोशिश की गई, हालांकि उसने किसी की एक ना सुनी और फरियाद ने देखते ही देखते लड़की को सामने से आ रही ट्रेन के आगे धक्का दे दिया। इससे लड़की की घटना स्थल पर ही मौत हो गई। यह घटना बहगुल नदी पर बने पुल पर हुई। इस दौरान लड़की का शव नदी में जा गिरा, जिसके बाद स्थानीय पुलिस को इस मामले में सूचना दी गई। मृतका के परिजनों ने आरोप लगाया है कि फरियाद ने परिवार वालों पर भी हमला किया। फिलहाल फरियाद को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है और एफआईआर भी दर्ज हो गई है। अब आगे की जांच में ही पता चल पाएगा कि घटना की असली वजह क्या थी। बता दें कि इस प्रकार की ये कोई पहली घटना नहीं है। हाल ही में कर्नाटक के हुबली में जो कुछ देखने को मिला वो बेहद ही डरावना था। ये घटना इतनी बड़ी बन गई कि राजनीतिक चर्चा का विषय बन चुकी है। कर्नाटक में एक दुर्दंत क्राइम ने सियासी पारा हाई कर दिया है और इसको लेकर पूरे देश में गुस्से का माहौल भी देखने को मिल रहा है।
लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर चुनाव प्रचार में राजनीतिक दल पूरी ताकत झोंक रहे हैं। पीएम मोदी ने जब कर्नाटक में रैली की तो उन्होंने भी हुबली के नेहा मर्डर केस का उल्लेख किया था और राज्य सरकार पर कानून व्यवस्था को लेकर सवाल उठाए थे। कर्नाटक पहुँचे पीएम मोदी ने अपने भाषण के दौरान कांग्रेस पार्टी पर निशाना साधते हुए कहा था कि भारत में कांग्रेस पार्टी जिस सोच को बढ़ावा दे रही है वह काफी खतरनाक है। हमारी बेटियों पर हमले हो रहे हैं, सार्वजनिक जगहों पर बम धमाके किए जा रहे हैं, जो लोग भजन कीर्तन सुन रहे हैं उन पर भी हमले हो रहे हैं। पीएम मोदी ने कर्नाटक की कानून व्यवस्था को लेकर आगे कहा कि यह साधारण घटना नहीं है, इसलिए मैं बेंगलुरु और कर्नाटक के लोगों से अपील करता हूं कि आपको कांग्रेस से सतर्क रहना चाहिए। नेहा मर्डर केस की खबरें आने के तुरंत बाद ही मुस्लिम संगठनों ने आरोपी फयाज पर हमला बोला था और प्रशासन से आरोपी के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की मांग की थी। लेकिन अब जब पीएम मोदी ने आक्रामक बयान दिया तो मुस्लिम संगठनों ने इसका विरोध किया है। इस मुस्लिम संगठनों का कहना है कि उनके इस घटना के जिक्र और बयान से राज्य में लव जिहाद को लेकर जारी विरोध प्रदर्शन को और भी बल मिलेगा। क्या है नेहा मर्डर केस? दरअसल 18 अप्रैल को फयाज नाम के एक शख्स ने कर्नाटक के हुबली जिले के बीवीबी कॉलेज कैंपस में कांग्रेस पार्षद निरंजन हिरेमत की बेटी नेहा हिरेमत की चाकू मारकर हत्या कर दी थी। हमले के बाद कॉलेज के छात्रों और शिक्षकों ने किसी तरह नेहा को अस्पताल पहुंचाया, लेकिन अस्पताल पहुँचने से पहले ही उसकी मौत हो गई थी। नेहा इस कॉलेज में एमसीए फर्स्ट ईयर की छात्रा थी और फयाज नेहा का पूर्व क्लासमेट था। फिलहाल इस मामले में पुलिस ने फयाज को गिरफ्तार कर लिया है और पूछताछ के दौरान पता चला था कि फयाज और नेहा एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में थे। बता दें कि नेहा की हत्या के बाद अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद समेत कई संगठनों ने उत्तरी कर्नाटक के कई शहरों और कस्बों में विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया है और आरोपी को फांसी देने की मांग कर डाली थी। ये सभी संगठन इस मामले को लव जिहाद तक बता रहे थे। वहीं नेहा की हत्या पर उसके पिता निरंजन हिरेमत ने भी इस घटना को लव जिहाद का नाम दिया था। उनका दावा था कि आरोपी ने उनकी बेटी को फंसाने की योजना बनाई थी और नेहा को धमकी भी दी जा रही थी, जिसको लेकर हमारी लड़की ने ध्यान नहीं दिया। इस पूरे हत्याकांड के बाद आरोपी फयाज के पिता का बयान भी सामने आया था। आरोपी फयाज के पिता ने हाथ जोड़कर रोते हुए कहा था कि फयाज ने मुझसे कहा था कि वो उससे शादी करना चाहता है, लेकिन मैंने इनकार कर दिया था। मैं कर्नाटक के लोगों से मुझे माफ करने का अनुरोध करता हूं। मेरे बेटे ने गलत किया, उसे देश के कानून द्वारा दंडित किया जाएगा। मैं इसका समर्थन करता हूं। मेरे बेटे ने मुझ पर और मेरे शहर पर कालिख पोत दी है। चलिए अब आपको कुछ आंकड़ों से रूबरू कराते हैं, जिसे जानना आपके लिए बेहद जरूरी है।
पिछले छह साल में छप्पन हिंदू लड़कियों की हत्या हुई है। एक आंकड़े के अनुसार पिछले छह वर्ष में दिल्ली समेत देश भर में ऐसे छप्पन मामले सामने आए हैं जिसमें हिंदू लड़कियों की हत्या करने वाले दूसरे धर्म से संबंध रखते थे। वर्ष 2017 से अभी तक ये वो मामले हैं जो सामने आए हैं और मुकदमे दर्ज हुए हैं। इसमें दक्षिणी दिल्ली में पिछले वर्ष 18 मई को महाराष्ट्र की श्रद्धा वालकर की नृशंस हत्या का मामला भी शामिल है, जिसमें हत्यारे उसके प्रेमी आफ्ताब ने श्रद्धा की हत्या के बाद शव के कई टुकड़े कर उसे फ्रीज में रखे और बारी-बारी से जंगलों में फेंका। इस तरह के सर्वाधिक मामले उत्तर प्रदेश से हैं, जहां छह वर्ष में 20 लड़कियों की हत्या हुई है। दिल्ली और उत्तराखंड में पांच-पांच तो हरियाणा तथा छत्तीसगढ़ में तीन-तीन हत्या के मामले इसी तरह के प्रकरण वाले हैं। इन वर्षों में महाराष्ट्र में सात और झारखंड में छह हत्याओं में मरने वाली हिंदू लड़कियां थीं, जहां मारने वाले दूसरे धर्म से संबंध रखते थे। बंगाल में दो तथा असम, हिमाचल प्रदेश और आंध्र प्रदेश में एक-एक हत्या का मामला भी सामने आया है। राजस्थान भी दो हत्याओं का गवाह है। वीएचपी के संयुक्त महामंत्री डॉक्टर सुरेंद्र जैन के अनुसार ये वो मामले हैं जो सामने आए हैं और मामले में मुकदमे दर्ज किए गए हैं। अन्यथा ऐसे भी मामले कई हैं जो लोग लाज और डर के भय से सामने ही नहीं आ पाते। उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा था कि धार्मिक गुरु और नेताओं के गठजोड़ से इसे बढ़ावा दिया जा रहा है। ऐसे में लव जिहाद को इस्लाम विरोधी बताने वाले मौलानाओं को तत्काल इसके खिलाफ फतवा जारी करना चाहिए, जिसमें यह कहा जाए कि जो लव जिहाद करेगा उसे धर्म से बाहर कर दिया जाएगा। अब आपको बीते छह सालों के कुछ आंकड़े विस्तार से बताते हैं, जिसमें अलग-अलग राज्यों में हिंदू लड़कियों की हत्या की संख्या को दर्शाया गया है। राजधानी दिल्ली की बात करें तो 2019 से लेकर 2023 के बीच कुल पांच हत्याएं देखने को मिली। वहीं उत्तर प्रदेश की बात करें तो 2017 से लेकर 2023 के बीच 20 हत्याएं हुई हैं। महाराष्ट्र की बात करें तो 2018 से लेकर 2023 के बीच सात महिलाओं की हत्या देखने को मिली है। वहीं बंगाल की बात करें तो वर्ष 2018 से लेकर 2022 के बीच दो हत्याएं देखने को मिली। वहीं बंगाल के पड़ोसी राज्य झारखंड की बात करें तो 2017 से लेकर 2023 के बीच कुल छह हत्याएं देखने को मिली। वहीं उत्तराखंड की बात करें तो 2021 से लेकर 2022 के बीच पांच हत्याएं देखने को मिली। वहीं हरियाणा की बात करें तो साल 2020 से लेकर 2021 के बीच कुल तीन हिंदू लड़कियों की हत्या हुई है। राजस्थान की बात करें तो 2021 से लेकर 2022 के बीच कुल दो हत्याएं देखने को मिली। वहीं हिमाचल प्रदेश की बात करें तो साल 2022 में हिमाचल प्रदेश में एक हत्या देखने को मिली। इसके अलावा छत्तीसगढ़ की बात करें तो साल 2019 से लेकर साल 2022 के बीच कुल तीन हत्याएं देखने को मिली। असम की बात करें तो वर्ष 2021 में यहां एक हत्या देखने को मिली थी।
आंध्र प्रदेश की बात करें तो 2017 में यहाँ कुल एक हिंदू महिला की हत्या हुई थी। वहीं मध्य प्रदेश की बात करें तो साल 2021 में मध्य प्रदेश में कुल दो हिंदू महिलाओं की हत्या की गई थी। वहीं बिहार की बात करें तो साल 2022 से लेकर साल 2023 के बीच में कुल दो हिंदू महिलाओं की हत्या हुई थी। वहीं पंजाब की बात करें तो साल 2022 में एक महिला की हत्या हुई थी। इसके अलावा तेलंगाना में साल 2020 में एक महिला की हत्या की खबर सामने आई थी। ये आंकड़े साफ बताते हैं कि हिंदू लड़कियों को किस प्रकार से लगातार निशाना बनाया जा रहा है। इसमें से कुछ राज्य तो ऐसे हैं जो इस प्रकार की घटनाओं पर जीरो टॉलरेंस की नीति रखते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जो राजनीतिक लाभ लेने के लिए ऐसी घटनाओं को गंभीरता से नहीं लेते। इसलिए जरूरी है कि खुद भी सतर्क रहा जाए ताकि ऐसी घटनाओं से बचा जा सके। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।